भारतीय घरों में रोटी के साथ देसी घी खाने की परंपरा रही है। हम में से कई लोग चपाती या रोटी पर घी लगाकर खाना पसंद करते हैं। सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि यह रोटी को सूखने नहीं देता, बल्कि इसलिए भी कि रोटी पर घी लगाने से रोटी मुलायम और स्वादिष्ट भी लगती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि क्या रोटी पर घी लगाकर खाना फ़ायदेमंद है या नहीं? अगर आप ऐसा नहीं जानते हैं तो दोस्तों आपको इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रोटी पर घी लगाने के फ़ायदों के बारे में और कितनी मात्रा में दोस्तों रोटी पर हमें घी लगाना चाहिए। तो अगर आप भी इस बारे में दोस्तों विस्तार से जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों नॉर्थ इंडिया में रोटी पर घी लगाकर खाने का एक क्ल्चर है। इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप पूरी घी की बोतल रोटी पर उड़ेल लें, लेकिन दोस्तों रोटी पर घी लगाना हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद भी माना गया है। रोटी पर देसी घी लगाकर खाने से दोस्तों शरीर को कई फ़ायदे मिलते हैं। रोटी के साथ घी खाने से कार्बोहाइड्रेट और वसा दोनों संतुलित मात्रा में हमारे शरीर को मिलते रहते हैं। इन दोनों के सेवन से दोस्तों शरीर के कई रोग भी दूर हो जाते हैं। वहीं कई लोग ऐसे हैं जिन्हें लगता है कि दोस्तों वह घी खाने से मोटे हो रहे हैं या मोटे ना हो जाएं, इसलिए इसे पूरी तरह से दोस्तों वो खाना बंद कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। तो आइए एक बार एक नज़र डालते हैं कि देसी घी रोटी पर लगाने से उसके फ़ायदे क्या होते हैं, यानी कि अगर आप रोटी पर देसी घी लगाकर खाते हैं तो क्या फ़ायदे आपको होते हैं। दोस्तों चपाती पर घी लगाकर खाने से इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स का बैलेंस बना रहता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स दोस्तों कार्बोहाइड्रेट से भरपूर चीज़ों की एक रेटिंग प्रणाली होती है। साथ ही किसी भी खाने में दोस्तों ग्लूकोज के लेवल को भी यह प्रभावित करता है। घी खाने से दोस्तों पेट भरा हुआ महसूस होता है और आपको फिर दूसरी चपाती खाने का मन नहीं होता। घी में कई तरह के विटामिन भी होते हैं जो वजन घटाने में मदद करते हैं। वहीं घी हार्मोन को बैलेंस करने का काम करता है और हेल्दी कोलेस्ट्रॉल को शरीर में मेंटेन करता है। घी में दोस्तों हाई हीट पॉइंट भी होता है जो सेल्स फंक्शन को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स को बॉडी में बनने से रोकता है। घी में खाना बनाना या फिर दोस्तों घी में दाल चावल, भाकरी, बाटी या चपातियों को शामिल करना दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें आवश्यक फैटी एसिड होते हैं और विटामिन डी, ए और ई की कमी शरीर में पूरी भी दोस्तों ये करने का काम करता है। साथ ही दोस्तों घी के साथ में खाना खाने से इसका स्वाद तो बढ़ता ही है। घी को दोस्तों सुबह शाम खाली पेट खाया या पिया भी जा सकता है। रोटी या चावल में भी दोस्तों इसे डाला जा सकता है। वहीं खाना पकाने में भी दोस्तों घी का यूज़ किया जा सकता है। लेकिन हम दोस्तों अक्सर ये सोचकर घी खाने से भागते हैं या इससे हम दूरी बनाते हैं कि घी आपको कहीं मोटा ना कर दे। लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपको कभी भी यह मोटा नहीं करता, अगर आपको इसके खाने का सही तरीका मालूम हो तो।
आयुर्वेद में दोस्तों सुबह सुबह खाली पेट घी खाने की सलाह दी जाती है। सुबह घी खाने से दोस्तों डाइजेशन सिस्टम आपका स्वस्थ रहता है और कब्ज़ से संबंधित समस्याएं भी आपको नहीं होती हैं। वहीं आपका त्वचा का ग्लो भी दोस्तों बना रहता है और आपका वजन भी बैलेंस्ड रहता है। अब सवाल उठता है कि दोस्तों रोटी पर आपको कितना घी लगाना चाहिए, कितनी मात्रा में घी का सेवन आपको करना चाहिए। तो दोस्तों एक रोटी में आप एक छोटे टीस्पून जितना घी डालकर दोस्तों खाना खाना शुरू कर सकते हैं। इससे आपको किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होता है। लेकिन दोस्तों अत्यधिक मात्रा में घी का सेवन अगर आप करते हैं तो इससे आपको कुछ परेशानियां हो सकती हैं। इसलिए दोस्तों लिमिटेड मात्रा में इसका प्रयोग आप करें, बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका प्रयोग करने से बचें। आइए अब एक बार नज़र डालते हैं दोस्तों एक घी लगी हुई रोटी पर कितना कैलोरी होता है और क्या दोस्तों यहाँ पर हमें न्यूट्रिशन वैल्यू देखने को मिलती है। तो दोस्तों गेहूं के 100 ग्राम आटे में करीब 380 कैलोरी होती हैं। रोटी का आकार दोस्तों सबके घर अलग-अलग होता है। ऐसे में हम मान लेते हैं कि 25 ग्राम आटे की दोस्तों एक रोटी बनाई गई है। 25 ग्राम आटे की रोटी में दोस्तों पचानवे कैलोरी होती है और अगर गेहूं की रोटी पर 3 ग्राम घी हम लगाते हैं तो 36 कैलोरी और बढ़ जाती है। ऐसे में दोस्तों लगभग आपका ये पचानवे कैलोरी रोटी की और लगभग 36 कैलोरी अगर हम घी की लगा दें तो करीब एक रोटी में आप 131 कैलोरी कंज्यूम करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि दोस्तों एक स्वस्थ व्यक्ति को करीब 2000 से 2400 के बीच में प्रतिदिन कैलोरी की आवश्यकता होती है। इस तरह से दोस्तों आप अपने भोजन को कैलोरी के हिसाब से दोस्तों डिवाइड कर सकते हैं और फिर आप इसका सेवन कर सकते हैं। इससे आप मोटे भी नहीं होंगे, आपका वजन भी नहीं बढ़ेगा और आपको घी के फ़ायदे भी मिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये थी वीडियो जिसमें हमने बात की रोटी पर घी लगाने के फ़ायदे और इसका सेवन आपको किस प्रकार से करना चाहिए। इस वीडियो को लेकर दोस्तों आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।